हेलो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में मैं आपको exercise 12.4 okay of unit 12 geometrical construction explain करूंगा। और इस वीडियो में सिर्फ आपको क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 5 ही एक्सप्लेन करेंगे, बाकी क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड करेंगे। ओके, यानी कुछ कुछ क्वेश्चंस आपके रहेंगे तो अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएंगे। अगर एक बार में सारा हो जाएगा तो फिर आपको वीडियो लंबा हो जाएगा और सुनने में भी आपका टाइम ज़्यादा लगेगा और सभी क्वेश्चंस करने में भी आपको प्रॉब्लम होगी, ठीक है ना। इसलिए इस एक्सरसाइज को टू पार्ट्स में हम सेंड करेंगे। फर्स्ट पार्ट यानी आज का वीडियो जो है वो वन टू फाइव क्वेश्चन के लिए है, नेक्स्ट पार्ट आपका सिक्स टू नाइन क्वेश्चन के लिए होगा। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Construct a circle with radius. Okay, देखिए आपको क्या कर, कंस्ट्रक्ट करना है एक सर्कल को और जिसकी रेडियस है 2.5 सेंटीमीटर। ओके, तो ए में 2.5 सेंटीमीटर, बी आपका 3.8 सेंटीमीटर, सी 5.5 सेंटीमीटर, 6.2 सेंटीमीटर। देखिए जब सर्कल हम कंस्ट्रक्ट करते हैं तो उसके लिए हमको यूज करना होता है कंपास, ठीक है। फर्स्ट टाइम हम क्या करते हैं, कंपास लेते हैं और उस पर 2.5 सेंटीमीटर स्केल से मेज़र कर लेते हैं, ठीक है। जब हम मेज़र करते हैं तो फिर हम उसे आप पेज पर लाते हैं। अब एक पेज पर लाने के बाद कंपास के नीडल को रखते हैं और उसको चारों तरफ से मूव कर देते हैं, तो जो पेंसिल से लाइन बनती है वही एक सर्कल हो जाता है, ठीक है ना, 2.5 सेंटीमीटर का। अब ये होगा कैसे, थोड़ा सा हम इसके रूल्स पे आते हैं फिर क्वेश्चन पे आते हैं। ओके, चलिए ये देख रहे हैं आप यहाँ पे जो ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये देखिए ये कंपास है, पेंसिल इस तरीके आप लगाना जानते हो, नीचे एक रूलर है स्केल, ठीक है। अब इसमें क्या करता है कि ये 2.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेता है, नीडल को जीरो पे रखिएगा और 2.5 मतलब यहाँ पे आएगा। ओके, तो आपका इस तरह के स्ट्रक्चर मिल जाएगा, पेंसिल की नोक यहाँ पर, ये आपका कंपास, ठीक। 2.5 जब ले लेंगे आप तो फिर उसी रेडियस से, अब उसको आप पुश नहीं करेंगे, वहाँ से हटा लेंगे और किसी एक पोजीशन पे आप ऐसे रखेंगे नीडल को, ठीक है ना। और नीडल रखने के बाद पेंसिल को ऐसे चारों तरफ से ऐसे क्या कर देंगे, मूव कर देंगे, तो ये आपके क्या शेप बन जाएगा, सर्कल। और इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, 2.5। ओ सेंटर ए आपका इस लाइन सेगमेंट की जो है मेजर, ओ ए से 2.5 सेंटीमीटर। ओके, इस तरीके आपका स्ट्रक्चर बनेगा। अब ये आपके रूल्स हैं, ठीक है ना। इसी रूल के अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पे आपको इस तरीके समझाया भी हुआ है। यहाँ पे आप पहले मेज़र कर लीजिएगा, बहुत केयरफुली आप समझिएगा और वीडियो को सुनते वक्त आप उससे स्ट्रक्चर को बनाते भी रहिए, आप प्रैक्टिस करते रहिए तो आपको कंस्ट्रक्शन बिल्कुल सिंपल लगने लगेगा, ठीक है ना। तो 2.5 जब आप मेज़र करोगे तो वहाँ से उठा लेना रूम, उसको हटा के, फिर आप नीडल को कॉपी पे कहीं भी रखिए आप, ठीक है। अब उसको मूव कर दीजिए चारों तरफ, जो सर्कल बनेगा आप देखेंगे जब इसको जो पॉइंट ओ है यानी सेंटर ओ, जब एक लाइन आप खींचेंगे तो देखेंगे वो 2.5 सेंटीमीटर का ही एग्जैक्ट होगा। ओके, अब चलिए इसका थोड़ा सा हम आपका सॉल्यूशन भी दिखा देते हैं कि किस तरीके आपका बनेगा जब बन जाएगा तो। इसका सॉल्यूशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपका, ये देखिए 2.5 का, देख रहे हैं ना, ये 2.5 है, ऐसे ही आपका बनेगा, ठीक है ना। यहाँ पे सेंटर ओ हो जाएगा, यहाँ पे आप ए लिख दीजिएगा, ठीक है। बाहर ये एक लाइन सेगमेंट को नॉमिनेट करने का तरीका होता है, ठीक है। तो ये रेडियस ओ ए 2.5 सेंटीमीटर का इस तरीके आपका सर्कल बनेगा, ठीक है। इसको आप खूब अच्छे से कंस्ट्रक्ट करिएगा और आप होमवर्क में मुझे सेंड करिएगा कि मैं देखूंगा कि कितने लोग इसको अच्छे से बना के सेंड करते हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जो बी था, बी आपका क्या था, बी आपका था 2 पॉइंट, ये देखिए बी आपका है 3.8 सेंटीमीटर, सेम वही प्रोसेस है, ठीक है ना। फिर आप इस पर 3.8 सेंटीमीटर लेंगे कंपास पे, ठीक है ना, रूलर के थ्रू। फिर उसको कंपास जब आप 3.8 सेंटीमीटर मेजर कर लेंगे, फिर आप पॉइंट रखिए, ठीक है ना, नीडल को किसी पॉइंट पे रख दीजिए। अब ये कहीं भी रख सकते हो नोटबुक पे। फिर उसके बाद चारों तरफ क्या बना देंगे, एक सर्कल बना देंगे, ठीक है। अब इसका भी स्ट्रक्चर आप देखना है तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए आपका स्ट्रक्चर भी यहाँ पे है, ये देखिए 3.8 सेंटीमीटर का, ओके। इस तक क्लियर। मैं ये समझता हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, कहीं भी डिफ़िकल्ट ये आपका नहीं है, ठीक है ना। ये आप सर्कल सिर्फ आपको बनाने हैं, 3.8 सेंटीमीटर का कंपास यूज करके बनाएंगे, ठीक है। इसी तरीके आपका सी है 5.5 सेंटीमीटर का, ये देख रहे हैं, ये नीचे आपका सी बना हुआ है 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। अब मैं अगले क्वेश्चन की तरफ चलूँ, ऐसे डी ई होगा उसको आप अपने से बनाइएगा, ठीक है, जितने भी क्वेश्चंस होंगे। चलिए डी तक दिया है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर, construct a circle with diameter. अब यहाँ देखिए ऊपर रेडियस दिया है, नीचे डायमीटर दिया है, दोनों में डिफरेंट है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। जब डायमीटर दिया है तो इसके लिए हम दो तरीका लगा सकते हैं। पहला तो 4.6 में 2 का डिवाइड करके रेडियस बना लेंगे, फिर आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हो। या दूसरा तरीका ये है 4.6 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अब इसको थोड़ा सा मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर में समझाऊंगा, फिर उसके बाद आपको सॉल्यूशन पे ले चलेंगे। ये देखिए पहले हमें एक 4.4 ये 4.6 सेंटीमीटर का एक लाइन ड्रॉ कीजिए, फिर इसी लाइन सेक्ट का बाइसेक्ट करेंगे। इस लाइन का बाइसेक्ट, आपको बाइसेक्ट करना सिखाया है। कंपास लेते हैं, हाफ या हाफ से मोर डिस्टेंस लेते हैं, एक ऊपर आर्क एक इधर। जब हम इसको सेंटर लेते हैं, फिर इसको सेंटर लेंगे, दूसरे तरफ वाले को, अपोजिट वाले को, फिर इसको ऐसे कट लग करेंगे, देख रहे हैं ये हुआ। इसे बोलते हैं बाइसेक्ट, किसी लाइन का बाइसेक्ट करना। फिर अब हम पेंस जो कंपास है उसकी नीडल यहाँ रखते हैं, जो बीच में जहाँ कट लगा हुआ है, देख रहे हैं ना। फिर उसके बाद एक साइड मेजर लेंगे, चाहे इस तरफ का लेंगे चाहे इधर। जब एक साइड का मेजर ले लेंगे, यहाँ पे कंपास की नीडल होगी, इस तरफ पेंसिल की नोक होगी नीडल। अब उसके बाद जब यहाँ से मेजर हो जाएगा, फिर ऐसे एक सर्कल आप बना देंगे, देख रहे हैं, ऐसे सर्कल आप बना देंगे तुरंत।
ये, ये आपका सर्कल बन जाएगा। अब आप इसका रूल्स पे आते हैं, फिर हम सॉल्यूशन पे ले आएंगे आपको, ठीक है ना। चलिए पहले रूल्स पे आइए। ये देख रहे हैं, पहले एक लाइन है, ये 4.6 सेंटीमीटर, फिर इसका क्या किया गया, बाइसेक्ट किया गया, जो अभी मैंने बाइसेक्ट सिखाया। फिर ओ सेंटर से, ओ सेंटर से बी या ओ से ए की तरफ एक डिस्टेंस लेंगे, यानी ओ पर आपका क्या होगा, कंपास की नीडल होगी, जो कंपास होता है ना उसकी नीडल ओ पे रखेंगे और बी तक मेजर करेंगे, फिर क्या बना देंगे, एक सर्कल। ये देखिए ये बना हुआ है ना, ये रूल्स है, ठीक है ना। रूल्स को अच्छे से रीड करेंगे तो आपको सारा क्लियर हो जाएगा। अब हम आपको अपने सॉल्यूशन पे ले आते हैं, जहाँ पे सॉल्यूशन है वो बनेगा कैसे आपका। ये देखिए पहले कितने सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ किया है ये देख लीजिए, खूब अच्छे से आप वीडियो में समझिएगा, 4.6 सेंटीमीटर का। ओके, यहाँ तक तो मेरे, मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। रूल, रूलर रखना है, 4.6 सेंटीमीटर ड्रॉ कर देना। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं कि इस लाइन का बाइसेक्ट कर देते हैं, ठीक है। जब बाइसेक्ट करते हैं, बाइसेक्ट रूल मैंने समझाया है, ठीक है ना, हाफ हाफ से अधिक लेते हैं, हाफ या हाफ से मोर। फिर उसके बाद आपको दोनों तरफ आर्क लगाते हैं, जहाँ कट होता है उसको ज्वाइन कर देते हैं। फिर नीडल को कहाँ रखेंगे, जहाँ पे बाइसेक्ट होगा दोनों लाइन। फिर उसके बाद यहाँ से एक तरफ या ओ से ए की तरफ या ओ से बी की तरफ डिस्टेंस लेकर एक क्या बना देते हैं, सर्कल। ऐसा आपका देखिए बी भी होगा। ये 5.4 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ हुई है, ठीक है। फिर बाइसेक्ट करके एक सर्कल बना देना है, ठीक है ना। इस तरह के आप बनाइएगा। चलिए अब हम आपको ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 3। अब देखिए जो क्वेश्चन नंबर 1 2 है उसी का रूल फॉलो होगा क्वेश्चन नंबर 3 4 5 में, ठीक है। सेम उसी तरीके, जब आपको सर्कल आ जाएगा, चाहे वो डायमीटर से हो या रेडियस से, दोनों तरीके से आपको क्लियर हो जाएगा। तो इसी क्वेश्चन को फॉलो कर देना है 3 4 5 में, वही कॉन्सेप्ट इस पे भी होगा। Draw a circle of radius four point five nine से, अ, 4.9 सेंटीमीटर, क्लियर। ये क्वेश्चन नंबर 1 ही है ना। तो सबसे पहले रेडियस 4.9 लेंगे, जैसे आपने ए में लिया क्वेश्चन नंबर 1 का ए में। फिर क्या बना देंगे, एक सर्कल बना देंगे। Is the clear. Which centre O, जो बीच का पॉइंट होगा जहां आपका नीडल रखा था उसे क्या लिखेंगे, O. Okay, mark point X and Y. अब दो पॉइंट आपको लगाना, एक एक्स एक वाई। अब कहाँ कहाँ लगाना आगे देखते हैं। Point X lie in the interior, interior यानी सर्कल के अंदर कहीं पे भी आप एक्स शो कर दो, और एक्सटीरियर में and Y lie at the exterior, exterior of the circle, बाहर आपको वाई जो है शो करना है, ठीक है ना। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर 1 ही समझिए आप। अब इसका सॉल्यूशन आपको देखना है तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए बहुत सम, ये देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 3 देख रहे हैं ना, एक 4.9 का क्या बना हुआ है, सर्कल बना है। Inside X Y side Y, यानी जो इंटीरियर पार्ट है एक्स पॉइंट को शो करेगा और जो एक्सटीरियर पार्ट है वो वाई को कहीं पे भी आप शो कर दीजिए, आपको इंटरनल एक्सटर्नल पे दिखाना है, ठीक है ना।
चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Question number four, draw a circle of radius. Same question number three में ही तो समझाया अभी को, क्वेश्चन नंबर वन में ही तो समझाया, वही क्वेश्चन नंबर फोर में भी आया। यहाँ पे भी वही चीज़ करना है कि draw a circle of radius to three point two centimetre. तो थ्री पॉइंट टू का आप क्या बना देंगे, एक circle. Draw a chord A B of this circle such that A B five centimetre. Set the minor segment of the, अब देखिए इसमें एक टॉपिक आ गया कॉर्ड। कॉर्ड क्या होता है थोड़ा सा हम आपको क्लियर करेंगे, ठीक है ना। पहले यहीं क्लियर कर देते हैं स्क्रीन पर, अब केयरफुली आप समझिएगा। ये देख रहे हैं आप, ये क्या है, एक सर्कल है थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर का, ठीक है। ये ओ सेंटर हो गया। अब कहता है इसमें एक कॉर्ड बनाना। देखिए जब हम ये सरकमफ्रेंस, जो ये लाइन जा रही है सर्कल की, इसे सरकमफ्रेंस कहते हैं, ठीक है ना, सरकमफ्रेंस। इस पे आपको फाइव सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर देनी, ऐसे फाइव सेंटीमीटर की। ये आप एक तरफ रखेंगे स्केल को, दूसरी तरफ देखेंगे फाइव सेंटीमीटर कहाँ पे आता है। जब हम सरकमफ्रेंस से सरकमफ्रेंस की कोई भी लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसे हम कॉर्ड कहते हैं। उसे हम क्या कहेंगे, कॉर्ड कहेंगे। जैसे ये सर्कल है, सर्कल में जब आप लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसे हम क्या कहेंगे, ये देखिए सर्कल में सरकमफ्रेंस से सरकमफ्रेंस, चाहे ये एक बनाइए, चाहे ये बनाइए, चाहे ये बना दीजिए, ये सब सभी क्या है, ये सभी कॉर्ड है। ये देख रहे हैं ना, ये कॉर्ड है, ठीक है। तो कॉर्ड आपको बना देना। फिर कॉर्ड बनाने के बाद कहता है shade the minor segment of the circle. तो दोनों में जो माइनर दिखेगा, माइनर मतलब छोटा, ठीक है ना, और एक मेजर पार्ट होगा एक माइनर, ठीक है ना, तो माइनर वाले को सेट कर देना। चलिए अब इसके सॉल्यूशन की तरफ आते हैं, आपको दिखाते हैं। इसका सॉल्यूशन आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गया क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन। रेडियस 3.2 सेंटीमीटर, तो 3.2 सेंटीमीटर का एक सर्कल बनाइए जो सेंटर ओ है और पी, ये 3.5। अब उसमें एक 5 सेंटीमीटर का क्या बनाना, ए बी, इसको आप मेजर करके बनाइएगा, ठीक है ना। जब आप रूलर रखेंगे तो 5 सेंटीमीटर आपको क्लियर होगा कहाँ से कहाँ तक होगी, ठीक है ना। अब इसमें देखिए एक बड़ा सा पार्ट दिख रहा है, एक नीचे छोटा सा, दो, यानी एक सर्कल के दो पार्ट हो गए। तो जो माइनर होगा, माइनर कौन है, नीचे वाला, तो इसको आप सेट कर देंगे, ठीक है ना। जो माइनर होगा उसको आप सेट कर देंगे, ओके। ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर फोर। इस वीडियो में आज का लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, यानी क्वेश्चन नंबर फाइव, बाकी क्वेश्चंस को नेक्स्ट वीडियो में, okay. Question number five, construct three concentric circle with the same centre C, one with radius 2.5, second with radius 3.6 and third with radius 4.2 centimetre. Concentric centre आप जानते हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल में होता क्या है कि एक सेंटर एक हो, उसके बाहर आप इस तरीके सर्कल हो, दो या दो से ज़्यादा, ये।
इसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल कहेंगे क्योंकि इसका देखिए सेंटर एक ही है और इसके बाहर सर्कल बनते जा रहे हैं, देख रहे हैं ना इस तरीके। तो इसमें देखते हैं कितने सर्कल आपको ड्रॉ करने हैं, जितने रेडियस देंगे उतने ही सर्कल बनाने होंगे। अब इसका सॉल्यूशन आप देखिए यहाँ पे, ये आ गया आपकी स्क्रीन पर, देखिएगा, ठीक है ना। ये सेम सेंटर सी है, सी एक सेंटर ले लीजिए। अब उसके बाद आपको करना क्या है, radius R one two point five, तो सबसे पहले एक टू पॉइंट फाइव का सर्कल लगाइएगा, टू पॉइंट फाइव, ठीक है ना। सेंटर ओ से टू पॉइंट फाइव मेजर करके एक सर्कल, जब एक आपका बन जाएगा, फिर कहता है थ्री पॉइंट सिक्स का, फिर आप सी पे ही नीडल को रखिए, अब मेजर कर लीजिए थ्री पॉइंट सिक्स और सी से ही आप बनाइए, दूसरा सर्कल मिलेगा। तीसरा कहता है कि फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, तो फिर आप सेंटर सी पे ही आइए, नीडल को रखिए और फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर का बना दीजिए। ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होते हैं, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हमने एक्सरसाइज 12.4 के question number one two three four five explain किया है, ठीक है ना। तो सभी क्वेश्चन को वन बाय वन अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा और इसे अपने नोटबुक पर सॉल्व कर लीजिएगा, ओके। और इसे सबमिट करना मत भूलिएगा, ठीक है। जिस डेट पर आपको सबमिशन डेट रहेगा तुरंत आप उस पर सबमिट कर दीजिएगा, ओके। Thank you.